Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 14। Write five numbers which you cannot decide whether they are square just by looking at the units digit. तो हमें फाइव नंबर्स ऐसे लिखने हैं जिनको हम केवल उनको देख करके नहीं पता कर पाए कि वह perfect square है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन का एक नेक्स्ट वर्जन है। एक्चुअली एग्जैक्ट क्वेश्चन जो थर्टीन था वो भी यही था। ओके, तो इसमें बस केवल unit's place को देख करके नहीं बताने वाली बात लिखनी है। तो यहां पर लिख लेंगे हम कि required five numbers are, required numbers are, तो हमारे पास रिक्वायर्ड फाइव नंबर्स क्या होंगे। पहला फर्स्ट, कुछ भी लिखिए यहाँ पर, जैसे टू एट सेवन और लास्ट में ऐसा नंबर लिखिए जो टू थ्री सेवन या एट नौ आए। माने इन चारों नंबर्स में से, इन चारों digits में से कोई भी डिजिट जो है यूनिट्स unit's place पर नहीं आना चाहिए, तभी आप डिसाइड नहीं कर पाओगे कि वह perfect square है या नहीं। ठीक है, तो ये पहला नंबर हो गया क्योंकि ये टू थ्री सेवन एट से एंड नहीं हो रहा। दूसरा दूसरा क्वेश्चन हो जाएगा टू फोर फोर फोर, ये भी एक ऐसा नंबर है जैसे कि यूनिट्स unit's digit पर क्या है, यहाँ पे फोर है ना। ये बता रहा है कि अभी पता नहीं कर सकते कि ये perfect square है या नहीं है। Okay, third one eight seven five one two six. Okay, तो ये नंबर भी ऐसा है जिसको हम केवल देख करके नहीं बता सकते कि ये perfect square नहीं है, क्योंकि यहाँ पर unit's place पर क्या है, सिक्स है। जब सिक्स होता है तो हमें पता नहीं चल पाता, हमें इसको फैक्टराइज करना पड़ेगा, फिर पता करना पड़ेगा। चलिए next fourth, two eight one nine nine seven nine, ये नंबर भी ऐसा है, मतलब कि unit's place पर आपको देखना है कि ये जो नंबर आए unit's place पर वो कभी भी टू थ्री सेवन एट नहीं आना चाहिए, कोई भी और नंबर यूज कर सकते हैं, लेकिन जीरो भी नहीं रखना है क्योंकि एक जीरो रखेंगे तभी पता चल जाएगा। पांचवा, कुछ भी रखिए, eight one seven one five one, ये भी एक नंबर है जिसको हम डिसाइड नहीं कर सकते केवल देख करके कि ये perfect square होगा या नहीं होगा। तो इस क्वेश्चन में बस इतना ही फोकस करना था कि टू थ्री सेवन एट यदि आएगा तो वह perfect square नहीं होगा, और यदि इनके अलावा कोई भी दूसरा डिजिट होता है unit's place पर तो हम क्लियरली स्पेसिफाई नहीं कर सकते कि वह perfect square है या नहीं। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है ऐसे आपको देना होगा। Okay, thank you so much for watching. अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर करिएगा, और सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि आपके साथ में रहने वाला हूँ क्लास ट्वेल्थ तक। Thank you so much, bye.